हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS official में। जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि गर्मी की मौसम की शुरुआत हो ही चुकी है और लोगों के शरीर में पानी की कमी होना आम बात सी हो गई है। ऐसे में गर्मियों में तरबूज सबसे अच्छा माध्यम हो सकता है, क्योंकि तरबूज हमारे शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है। आप जिस तरबूज को सिर्फ मीठा फल समझ के बाजार से खरीद कर लाते हैं, दरअसल इस तरबूज के अनेकों फायदे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यह जानेंगे कि तरबूज हमारे शरीर के लिए कितने ज़्यादा फायदेमंद होता है। सबसे पहले तरबूज के बारे में समझते हैं। तरबूज में 90% पानी होता है, इसलिए इसका सेवन करने से शरीर में पानी की कमी दूर होती है। साथ ही तरबूज पोषक तत्वों से भरपूर फल होता है। तरबूज में fibre, potassium, iron, vitamin A, vitamin C और एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं, जो स्वास्थ्य के लिहाज से काफ़ी लाभदायक साबित होते हैं। गर्मी के मौसम में तरबूज खाने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, चलिए एक एक करके जान लेते हैं। सबसे पहले शरीर को ठंडक मिलती है। गर्मी के मौसम में तरबूज का सेवन करने से शरीर में ठंडक मिलती है, साथ ही एनर्जी भी मिलती है, क्योंकि तरबूज की तासीर ठंडी प्रजाति की होती है। इसमें 90% पानी होती है, इसलिए इसका सेवन करने से डिहाइड्रेशन की जो शिकायत होती है वो नहीं होती है। हमारा जो शरीर है वो पूरे पानी की मात्रा भरपूर प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट है इम्यूनिटी मजबूत होती है। जो हमारा इम्यून सिस्टम है इसको बूस्ट मिलता है। तरबूज में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसके सेवन से हमारे शरीर का जो इम्यूनिटी पावर है वो काफ़ी मजबूत होती है, जिससे आप किसी भी तरह के वायरल इन्फेक्शन से काफ़ी हद तक बच सकते हैं। नेक्स्ट इसका फ़ायदा क्या है, पाचन बेहतर होता है। इससे तरबूज के सेवन से पाचन काफ़ी बेहतर रहता है। नेक्स्ट है मोटापा कम होता है, यानी हमारे शरीर का जिनका वज़न ज़्यादा हो गया है ये वज़न को भी कम करता है। तरबूज में फाइबर मौजूद होते हैं, जिसके सेवन से वज़न आसानी से कम होता है, तो ये मोटापे में भी बहुत ही फायदेमंद होता है तरबूज। नेक्स्ट है आँखों के लिए फ़ायदेमंद। तरबूज में विटामिन ए मौजूद रहता है और विटामिन ए आँखों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, जिसके सेवन से आँख की रोशनी तेज होती है। नेक्स्ट है Blood pressure control करता है। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है उनके लिए तरबूज का सेवन काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि तरबूज का सेवन करने से Blood pressure control रहता है।
नेक्स्ट है, खून की कमी को पूरा करता है। जिन लोगों को एनीमिया यानी शरीर में खून की कमी हो उनको तरबूज या तरबूज के जूस का सेवन करना चाहिए, क्योंकि तरबूज में आयरन की अच्छी मात्रा मौजूद होती है। I hope आप लोग तरबूज के खाने के फ़ायदे अच्छे से समझ गए होंगे, जो गर्मी के मौसम में तरबूज के अनेकों फ़ायदे हैं। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने सेहत का ख्याल भी रख रहे होंगे। मिलते हैं न्यू वीडियो में ऐसे ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।